ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी क्रश्न हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधरमेंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल यह राशीफल है 3 जून 2023 शनिवार का दिन है जेस्ट महा के शुकलपक्ष की चतूर दशीति थी है इस दिन पूर्णिमा भी रहेगी तथा जो माताएं वहने प्रत्येक पूर्णिमा का व्रत करते हैं उनको इसी दिन व्रत रखना चाहिए वट सावित्री पूर्णिमा का व्रत इसी दिन होगा तथा प्रत्येक महा की जो पूर्णी महा होगी वो भी इसी दिन रहेगी तथा इसी दिन अनुराधा नामक नक्षत्र होगा व्रश्चिक रासी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो पूर दिशा में होंगे इसलिए पूर दिशा की यात्र करना नुक्सान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस्पूरुदिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यख हो तो अध्रक खाकर के यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जोकी प्रातह नो बजे से शुरू हो करके साड़े दस बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवा मांगलिक कारिक्रम आपको संपादित नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णई आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अथवा केलेंडर कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई खेत्रों में माना जाता है और कई खेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की व्रशव रासी में वहीं चंदरमा व्रश्चिक रासी में मंगल ग्रह करकराशी में बुद्ध ग्रह मेंस रासी में देव गुरु ब्रहस पती जोकी मेस रासी में शुक्र ग्रह करक राशी में शनिदेव कुम्ब राशी में राहु ग्रह मेस रासी में तथा केतु ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार मेश मिथुन सिंग तुला धनू एवं कुम्ब ये छे राशियां सबसे दिख भागिशा लेने वाली है करक्षत्र में इनको नती और प्रगती के उत्तम और उसर प्राप्त हो सकते हैं इसके अलावा जो भी काम इनके द्वरा किया जाएगा उसमें भी इनको अधिक से अधिक लाब प्राप्त होने का योग बन रहा है तो कुल मिला करके छे राशी वालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का दैनिक राशी भल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस्थाई संपर्टी प्रापर्टी के लेंदेन संबंदी कुछ लाबदायक योजनाएं बनेगी घर के बदलाव संबंदी विशय पर भी मातुपूर्ण चर्चा होगी रुके होए अटके होए काम पूरे होंगे आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की जीवन को सकारात्मक नजरिये से समझने की कोशिश करे इससे आपके अंदर चल रही कई गलत फेमिया सुलच जाएगी धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बड़ता विश्वास भी आपको शान्ती और मांसिक सुख प्रदान करेगा बच्चों को अपनी पड़ाई में और अधिक ध्यान देने की आऊशकता है इसलिए फालतू की गतिविदियों से अपना ध्यान ठाए किसी नजदी की मित्र या रिस्तिदार से मामूली बात को लेकर के वैचारिक मदवेद उत्पन हो सकते हैं इसलिए किसी भी बात को ज़्यादा तूल न दे और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं तो आपका देन शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की घर में रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा तथा आपसे विचारों का आदान प्रदान घर के वाटावरन को खुश्णुमा बनाएगा अपने महत्तुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को आपसी वारतालाप से अपनी किसी समस्या का समाधान मिल जाएगा बच्चों पर कठोर नियंतरन न रख करके मित्रवत व्यभार रखे इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे और उपाई के रूप में हरी सबजी का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आस्वानी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की मन और अंजन और हास परिहास में आपका समय वितित होगा हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्ता बनी रहेगी बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना है किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करे और अपनी वस्तू को संभाल कर रखे ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की परिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे कोई आर्थिक परिशानी होने से आपके मित्र आपकी मड़ट के लिए ततपर रहेंगे परंतु कभी-कभी आपके विचारों में बहुत अधिक वहम वा संक्रिनता परिवार के लोगों के लिए परिशानी का कारण बन सकती है इसलिए अपने व्यवहार व विचारों में लचीलापन बना कर रखना अति आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लौंग या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी समयच से भी संस्था में आपका विशेस योगदान रहेगा जिस कारण आपको मान सम्मान व यश भी प्राप्ती होगी आपके अपनी व्यक्तिगत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके हुए काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त हो सकता है कोई अचानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिसका बहुत दिनों से इंतजार था उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्याप्त होगी और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिल्कुल न पड़े क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिया उत्पन न हो सकती है उपाई के रूप में भगर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मीठी वस्तू खाकर निकलते हैं तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भगशाली अंक आठ होगा भगशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज किसी भी गती विधी में दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फाइदेबन साबित होगा निकट संबंधियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन हो सकता है काम की अधिक्ता की वज़े से स्वभाव में चर्चड़ापन रहेगा जिसका असर परिवार की विवस्था को खराप कर सकता है अपने स्वभाव को सकारात्मक बनाए रखने के लिए आपको पॉजेटिविटी बहुत आवश्यक होगी तथा सकारात्मक लोगों के साथ चर्चा करेंगे तो निश्चे ही आपके स्वभाव में एक सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाई के रूप में भागवान विष्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासी की घर के बड़े भुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना आपके जीवन को कुछ सकारत्मक पहलियों से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासित तथा अग्याकारी रहेंगे स्वास्त में हलकी पुल की परिशानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे पहरिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थिति में सुधार होगा धनलाब होगा नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़े हैं उनमें भी आपको सुधार महसूस होगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दही का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की राजनेतिक गतिविधियों से जोड़े मित्र आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगे तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दों पर विचार विमर्श होगा समय का भरपूर फाइदा उठाए मरो रंजन संबन्दी कारियों में आपका समय बेटित होगा अपने विक्तिगत कारियों में किसी बाहरी वक्ती को शामिल नगरे कोई आपकी गतीविधियों का नाजाइस फाइदा उठा कर आपको नुक्सान पहुंचा सकता है बच्चों की गती विधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदि आप भगवान विश्णु जी के मंदिर में कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक दो होगा भगिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की सामाजी कारिकरताओं के साथ उनकी गती विधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत्वपुर्ण मुकाम हासिल करवाएगा आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे कहीं से कोई ऐसी खुशखबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पुनर विचार करना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अटके हुए रुके हुए कारियों में वेतित करेंगे इस्थाई संपत्ती भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन हो जाएंगे घर परिवर्तन की आप योजना बना सकते हैं कोई शुभ और मैंगलिक कारिक्रम भी आपके मन में चलते रहेंगे जिनके विशय में आप कुछ कारिय भी संपन करेंगे और संतान संबंदी कोई चिंता आपको परिशान करेगी कोई खुशकबरी ऐसी मिलने वाली है जिससे आपकी चिंताएं लगभग समाप्त हो जाएगी उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतीत होगा और घर की सुक्सुविधा संबद्धी कार ये भी आपके पूर्ण हो जाएंगे अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में व्यतीत करेंगे रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोग से संपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंद और अधिक मजबूत होंगे आपकी जो शंकालू या जित की प्रवत्ती है उसको परिवर्तन करना चाहिए थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में चट के उपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई थाबित होगा और आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यकर लीजे आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवाद